हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे clat 2022 के एग्जाम के बारे में। clat 2022 का application form has been released on first January. इसका application form कब रिलीज हुआ था? फर्स्ट जनवरी में, ठीक है, 2022, first January 2022। This exam is conducted for the student of UG and PG level. ये किसके लिए होता है? अंडर ग्रेजुएट के लिए और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर एग्जाम होता है। It is conducted in the month of May. ये मई के महीने में कंडक्ट किया जाता है हर साल। Lakhs of student apply for this examination, और बहुत सारे स्टूडेंट जो है इस एग्जामिनेशन के लिए क्या करते हैं, वो अप्लाई करते हैं। In this video we will discuss in detail. इस, इस वीडियो हम डिटेल्स में जानेंगे कि clat 2022 या clat क्या है। एग्जाम की डेट की थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। यहाँ पे क्या है कि application form जो हमारा कब रिलीज हुआ है, application form जो मेरा रिलीज हुआ है वो फर्स्ट जनवरी 2022 को हुआ है। अच्छा, ये application form कब एंड होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को। एडमिट कार्ड फिर आएगा, कब आएगा? थर्ड वीक ऑफ अप्रैल 2022। फिर exam date कब है? एट्थ मई 2022। रिजल्ट डेट कब है? फोर्थ वीक ऑफ जून। ये टेंटेटिव डेट है, मतलब ये थोड़ा सा, अ, ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है, ये फोर्थ वीक मतलब ऊपर नीचे हो सकता है। councelling फिर कब होगा? फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें clat application form की, the application form is available from first January 2022। तो इसका जो application form है ये अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा clat के वेबसाइट पर। clat 2022 आप लिखो, आपको इसका application form मिल जाएगा। कब से ये अवेलेबल है? फर्स्ट जनवरी 2022 से। Candidate can fill this form through an online mode. तो ये आप कैंडिडेट जो इसको ऑनलाइन मोड के जरिए इस फॉर्म को फिल कर सकता है। You must fill a valid email ID and a mobile number for this. आपको जो है ये यहाँ पे थोड़ी सी गलती हो गई है, you must fill M U S T, you must fill, ठीक है, एक वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए और आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए और एक पासपोर्ट साइज आपका फोटो लगेगा और करेक्शन की फैसिलिटी आपको दी जाएगी जब ये फॉर्म का डेट खत्म हो जाएगा कि आपने कुछ गलत फॉर्म कर, फिल कर दिया तो उस टाइम आपको वो चीज़ करेक्शन करने को मिलता है। पर ज़्यादातर फॉर्म में हम ये देखते हैं कि अगर आपने कुछ नॉर्मल सी चीज़ों में गलती की है तो वो तो ठीक हो जाती है, लेकिन बड़ी बड़ी चीज़ों से आपका नाम हो गया, आपका फादर्स नेम हो गया, आपका आधार नंबर हो गया, आपका मदर्स नेम हो गया, ये सब चीज़ों में करेक्शन नहीं मिलती है। पर इसका अभी नहीं पता क्या चीज़ है, लेकिन देखो अभी क्या होता है। You must have to print out for application, you must have to print out the application form. आप जो application form आपने जो भरा उसका प्रिंट आउट निकालना। प्रिंट आउट के साथ मैं एक बात बता दूं, उसका यूजर नेम जो होता है, यूजर नेम, यूजर नेम, उसमें यूजर नेम आपका ईमेल आईडी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ईमेल आईडी हो सकता है या फिर कोई नॉर्मल सा यूजर नेम हो सकता है। जनरली ईमेल आईडी होता है ज़्यादातर फॉर्म में, और उसका साथ उसका पासवर्ड, ठीक है, ये ज़रूरी से निकलवा लेना, वरना प्रॉब्लम असल यही हो जाती है क्या पासवर्ड था, सबसे ज़्यादा पासवर्ड में, ठीक है। तो ये आप जो है निकलवा लेंगे, आपके लिए ज़्यादा ईजी होगा। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। Application fee for CLAT is 4000। इसका एप्लीकेशन फ़ी का कॉस्ट कितना है? 4000 फॉर जनरल और ओबीसी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए। जनरल कौन हो गया? नॉर्मल जनरल हो गया। ओबीसी में जो लोग आते हैं, पीडब्ल्यूडी में कौन आएंगे? जो विकलांग है, उनके लिए है 4000 रुपये। और जो एससी एसटी के लिए है या फिर जो, अ, बिलो पॉवर्टी लैंड है उन लोग के लिए three thousand five, sorry, sorry, three thousand five hundred rupees, three thousand five hundred rupees. इसको मैं काट करके three thousand five hundred rupees. नहीं, थोड़ी सी गलती लिखने में गलती हो जाती है, three thousand five hundred rupees. The fee can be paid through online mode by debit card, credit card और नेट बैंकिंग। तो आपको ऑफलाइन मोड नहीं मिला, आपको जो भी मिला है वो ऑनलाइन मोड। आप इसमें कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं, चाहे क्रेडिट कार्ड ले लो, चाहे डेबिट कार्ड ले लो, चाहे नेट बैंकिंग ले लो। The cost of the previous year question is five hundred. यहाँ बता दूं कि जो पिछले साल का अगर क्वेश्चन अगर आपको निकलवाना तो उसका चार्ज है पाँच सौ, ये आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, ये आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। ये नहीं कि ये चार हज़ार में से है, मतलब चार हज़ार उसका अगर आप नॉर्मल कैटेगरी से हैं, और फिर पाँच सौ, पाँच सौ आपको इस क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, तो कुल मिलाकर कितना हो जाएगा चार हज़ार पाँच सौ, ठीक। और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं तो कितना होगा, सॉरी अगर आप एस सी एस टी से हैं तो कितना होगा, थर्टी फाइव हंड्रेड उसका और फाइव हंड्रेड उसका, तो मिलाकर कितना हो जाएगा चार हज़ार, ठीक है। तो ये चीज़ है जी, इसमें फॉर्म में जो है उसको ऐड नहीं किया गया। For UG program, UG program के लिए candidate must have to qualify twelfth board examination from any recognise board. तो ट्वेल्थ जो है वो एग्जामिनेशन उसको क्रॉस करना होता है किसी भी एग्जामिनेशन बोर्ड से। Candidate should have secured at least 45% marks in class 12 and 40 for SC and SC student. तो नॉर्मल स्टूडेंट के लिए 45% मार्क्स चाहिए और एससी और एसटी स्टूडेंट के लिए कितना चाहिए, 40% मार्क्स चाहिए। Appearing candidate can also fill this form of CLAT 2022। तो जो अपीयरिंग कैंडिडेट है, जो इस बार ट्वेल्थ का एग्जाम पास करेंगे, जो इस बार ट्वेल्थ का एग्जाम पास करेंगे, मतलब इस साल ट्वेल्थ का एग्जाम देंगे, और जिनका अभी एग्जाम होने वाला है ना मार्च या अप्रैल में, मार्च या अप्रैल में, वो लोग भी इसको भर सकते हैं, इसका फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जब आप एग्जामिनेशन देने के बाद जब आपकी counselling होगी तो उस टाइम आपको जब कॉलेज में जाएंगे तो आपसे सारी चीज़ें मांगी जाएगी, मार्कशीट वगैरह, ये तो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो लेकिन जो भी मार्कशीट वगैरह जो होगी, जो भी चीज़ें उसकी होंगी, मार्कशीट हो गया, माइग्रेशन हो गया, जो भी चीज़ें होंगी जो उसमें लगती है वो आपको देना पड़ेगा। पीजी स्टूडेंट की बात, बात करें तो candidate should have qualified LLB और अदर क्वालिफाइंग, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, लेकिन ये होना चाहिए related to LLB, LLB related, ठीक है, एलएलबी रिलेटेड होना चाहिए एग्जामिनेशन, जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, या एलएलबी के पैरेलल कोई कोर्स होना चाहिए, एलएलबी टाइप, ठीक है। Candidate have to score minimum of fifty percent, तो मिनिमम कितना होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट जनरल के लिए और forty five percent S C S T वालों के लिए, forty five percent S C S T वालों के लिए, ठीक है। अच्छा, appearing candidate can also fill this examination form, तो अपीयरिंग कैंडिडेट भी इसको फॉर्म को भर सकते हैं। CLAT 2022 की बात करें तो CLAT 2022 will be organised by pen paper mode. तो कैसे एग्जाम होगा? पेन पेपर मोड, मतलब आपको ऑनलाइन मोड नहीं मिलेगा, आपको पेन पेपर मिलेगा, बबलिंग करना पड़ेगा, ठीक है, ओएमआर में, और कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे candidate will have to be allotted two hour, कितना घंटा दिए जाएंगे आपको, दो घंटे दिए जाएंगे टू कंप्लीट दिस एग्जाम। इस एग्जाम कंप्लीट करने के लिए आपको कितने घंटे होंगे, दो घंटे। Question types are multiple choice question, MCQ होंगे, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और सब्जेक्टिव का क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन लिखने वाले भी होंगे, will be asked in the examination, तो ये एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। 150 question in UG and 120 question in PG. तो अंडर, अंडर ग्रेजुएट में अगर आपने ग्रेजुएशन में आपने admission लेना है तो आपको 150 क्वेश्चन भरने होंगे, और अगर आपने पीजी में लेना है तो आपको कितने देने होंगे, वन ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और आपको हर सही क्वेश्चन का एक नंबर मिलेगा और हर गलत क्वेश्चन के लिए zero point two five number काट लिया जाएगा, ठीक है। अगर आपको इसके बारे में थोड़ा सा जानना है तो बता दो, जैसे मैंने आपने पाँच क्वेश्चन लिखा, पाँच में से चार सही किया तो चार नंबर तो आपको मिला और एक गलत कर दिया उसमें से, तो उसमें से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आपका कट गया, तो मिला है कितना हो गया आपको, जो मार्क्स हो गया वो मिला के थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो गया, ठीक है, थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ है आपको, तो आपको जो है नेगेटिव मार्किंग पे थोड़ा सा कंट्रोल करके चलना है, नेगेटिव मार्किंग पे थोड़ा कंट्रोल करके चलना है, ठीक है। तो अब इसके बारे में आगे मैं बताता हूँ। अच्छा, अब मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ एक चीज़ और। अब मैं बात करता हूँ कि यूजी का syllabus क्या है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, syllabus क्या है। The UG CLAT would focus on evaluating the comprehension and uh, reasoning skill. Comprehension और रीजनिंग पर क्वेश्चन पूछता है, and the abilities of candidate. Candidate की एबिलिटीज को जानने की कोशिश करता है। यहाँ पे मैं आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेता हूँ, बोलता हूँ यहाँ पे देखो मेन चीज़ क्या है कि एग्जाम जो है वो दो घंटे में होगा, 150 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे जिसमें एक मार्क के होंगे। There will be negative marking of 0.25 on wrong answer, ठीक है। और हर रॉन्ग आंसर के लिए जो है 0.25 मार्क्स काट लिया जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे? इंग्लिश लैंग्वेज से आएंगे, ये उसके बाद करंट अफेयर्स से आएंगे, लॉजिकल रीजनिंग से आएंगे, लीगल रीजनिंग से, लॉजिकल और क्वांटिटेटिव टेक्निक से आएंगे। आप इंग्लिश में आपको क्या मिलेगा? पैसेजेस मिलेगा जिसमें साढ़े चार सौ वर्ड सब में रहेगा, और इसके अलावा आपको जो है वो पैसेज के साथ साथ जो भी चीज़ें मिलेंगी वो आपको दी हुई समराइज द पैसेज और कंक्लूजन बेस्ड पैसेज, ये सारी चीज़ें आपको आएंगी। उसके नीचे हम बात करेंगे करंट अफेयर्स में, तो किस टाइप का करंट अफेयर्स पूछेंगे? Significance from India and the world, art and culture, international affairs और history and events of history, historical event and continuing significance. इसके बाद क्या, इसका लीगल रीजनिंग भी आपको दिया, identify the inter rules and the principles of the passage, ये सारा पढ़ लो। उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग भी आपका, ये सारा सारा चीज़ें लंबी हो जाएगी वीडियो, मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा हूँ। और क्वांटिटेटिव टेक्निक और प्रिपेयरिंग, कैसे प्रिपेयर करना है, guides, guides to the question paper and sample paper, ये आपको देखना पड़ेगा किस तरह से पेपर करेंगे, modes of question paper, instruction materials, ये सारी चीज़ें, ठीक है। फिर पोस्ट ग्रेजुएट की बात करते हैं, syllabus एंड गाइड, उसके मेन ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ मैं अभी। In this section PG CLAT provide an extract and legal material and the code discussion. यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, ठीक है। uh, यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें दी गई है कि फर्स्ट क्वेश्चन के 120, ठीक है। PG CLAT exam emphasis the abilities of shall 120 minute duration will be of the each section, ठीक है। आपको यहाँ पे जो है ईच सेक्शन के लिए दिया जाएगा। यहाँ पे first section is 120 objective type question, um, there shall be a negative marking 0.5 for every wrong answer. The, the paper will be based upon the mandatory. अब ये सारा का सारा पेपर के बारे में दिया हुआ है, कैसे कैसे करके ये पेपर होगा, ठीक है। ये सब आप चाहे तो पढ़ सकते हैं पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये रही आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।